साथियों कुछ राजनितिक लोगों की दखल अंदाजी की वज़े से हमारे चैनल को बंद किया जा सकता है इसलिए हमने नया चैनल मीडिया हलचल स्टेट बनाया है जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है साथ ही वीडियों में लोगों के पास आया एकन पर भी लिंक दिया है जिस पर जाकर आप हमारे नया चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ दे हमारे नया चैनल का नया लोगों हमने उपर लगा दिया है जिससे आप पहचान करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं सपा संरक्षिक मुलाइम सिंग यादव की एक बार फिर तबियत खराब हो गई है जिसके चलते उन्हें सिविल अस्पताल में फर्ती करवाया गया जहां डॉक्टर्स के एक टीम ने उनकी जाच की मुलाइम सिंग यादव को अचानक सीने में दर्द उठने की शिकायत हुई जिसके बाद अनन्फानन में डॉक्टर को बुलाया गया मौके पर पहुंचे सिविल अस्पताल की डॉक्टर एक इस सिंग ने उनकी चार्च की अपने दलबल के साथ मौझूद मुलाइम सिंग यादव ने रात में सबाद दस के आसपास अपने सीने में तीच दल्द की शिकायत की थी जिसके बाद उनको अस्पताल में फर्दी करवाया गया अस्पताल के बरिष्ट डॉक्टर आशुतोष दुवे के अनुसार डॉक्टरों की टीम के अनुसार मौलाइम सिंग यादव पहले से अब ठीक हैं लेकिन उनकी तबियत फिर ना खराब हो इसके लिए उन्हें डॉक्टरों के साथ निगरानी में रहने की सलाह दी गई है निगरानी में रहे थे इसके बाद उन्हें छुट्टी मिल गई थी लेकिन एक हफ़ते के बाद फिर से उनकी तबियत खराब हो गई थी जिसके चलते उन्हें वैशाली के एक अस्पताल में भरती करवाया गया था लगातार मुलाइम सिंग्यादर की तबियत खराब हो रही है जिसके चलते उन्हें डॉक्टर्स की जरूरत पढ़ती रहती है एक बार फिर डॉक्टर्स ने उन्हें चिकिस्कों की निगरानी में रहने की सलाह दी है जादा उम्र होने के चलते उरिनल इंफेक्शन और शुगर की समस्या के चलते उनको बार बार परिशानी हो रही है जिसके चलते उनको डॉक्टर्स की निगरानी में रहने की सलाह दीचा रही है विरो रपोर्ट मीडिया हलचल साथियों कुछ राजनितिक लोगों की दखलंदाजी की वज़े से हमारे चैनल को बंद किया जा सकता है इसलिए हमने नया चैनल मीडिया हलचल स्टेट बनाया है जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है साथ ही वीडियो में लोगों के पास आया एकन पर भी लिंक दिया है जिस पर जाकर आप हमारे नया चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारा साथ दे हमारे नया चैनल का नया लोगो हमने उपर लगा दिया है जिससे आप पहचान करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं